नमस्कार, मैं डॉक्टर चंदन कुमार। आजकल मीडिया में जोर शोर से हल्ला मचा हुआ है NeoCov का। तो आइए जानते हैं NeoCov क्या है। क्या NeoCov एक नया कोरोना वायरस है? कोरोना वायरस का क्या नया वेरिएंट है? जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। क्या NeoCov एक नया वायरस है जो अभी डिस्कवर हुआ है? जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। इसे हम कई वर्षों से जानते हैं। क्या NeoCov के इंफेक्शन से मनुष्यों में इतना खतरा होता है कि तीन में से एक मनुष्यों की मौत हो जाती है? जी नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसा भी नहीं है। इससे मनुष्यों में अभी तक कोई इन्फेक्शन हुआ ही नहीं है। तो आइए जानते हैं डिटेल में कि NeoCov है क्या और क्यों इतना हल्ला मचा हुआ है। देखिए, कोरोना वायरस वायरस की एक बड़ी फैमिली है जिसके अंदर बहुत सारे वायरस आते हैं। जैसे कि अपना ये कोरोना वाला वायरस हो गया है, जो कि कोविड वाला वायरस जो कि आजकल हर जगह फैला हुआ है। दूसरा वायरस हुआ SARS कॉज करने वाला वायरस। तीसरा एक वायरस होता है MERS कॉज करने वाला वायरस। MERS का मतलब होता है मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, जो मिडिल ईस्ट के देशों में देखने को मिलता है। अब इसी का एक चौथा वायरस भी होता है इसी फैमिली में, जिसको NeoCov बोलते हैं। इसकी खोज कई साल पहले हुई थी, 2013-2014 के आसपास इसका पहला खोज का प्रमाण मिलता है। तो इसका खोज बहुत पहले हो चुका है। और ये जो NeoCov वाला जो वायरस है ना, वो MERS वाले वायरस से काफी मिलता जुलता है। हालांकि ये चूंकि कोरोना वायरस फैमिली का ही है तो ये कोविड वाले कोरोना वायरस से भी मिलता जुलता है, लेकिन ये सबसे ज्यादा मिलता जुलता है MERS कॉज करने वाले कोरोना वायरस से। अभी इस NeoCov वायरस से अभी तक मनुष्य में कोई भी इन्फेक्शन नहीं हुआ है। इससे इन्फेक्शन जो होता है वो अभी तक एनिमल्स में देखने को मिला है। अब चाइनीज वैज्ञानिकों ने, वुहान के वैज्ञानिकों ने एक नई स्टडी की है और इस स्टडी में उन्होंने पता लगाया है कि अगर इस वायरस में एक भी म्यूटेशन अगर हो जाता है, एक स्पेसिफिक म्यूटेशन जो है अगर वो हो जाता है तो ये मनुष्य को भी इन्फेक्ट कर सकता है। और चिंता की बात यह है कि अगर यह मनुष्यों को इन्फेक्ट करेगा तो हालांकि ये कोरोना वायरस से मिलता जुलता है, तो संभावना ये होनी चाहिए ना कि अगर कोरोना वायरस का वैक्सीन किसी व्यक्ति ने लिया है तो थोड़ी बहुत उसको प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए इस NeoCov वाले वायरस से भी। लेकिन ऐसा होने वाला नहीं है। क्यों ऐसा होने वाला नहीं है? क्योंकि NeoCov जिस तरीके से मनुष्यों को इन्फेक्ट करता है ना, और कोरोना वायरस जिस तरीके से मनुष्य को इन्फेक्ट करता है, वो दोनों तरीकों में काफी डिफरेंस है। इसकी वजह से अगर किसी को कोरोना वायरस का इन्फेक्शन हो भी चुका है, covid19 का इन्फेक्शन हो भी चुका है, या covid19 के अगेंस्ट वैक्सीन लग भी चुकी है, तो अगर उसको भविष्य में कभी भी अगर NeoCov का इन्फेक्शन होता है तो उससे उसको प्रोटेक्शन मिलने वाली नहीं है। दूसरे खतरे की बात है, चूंकि यह MERS से काफी मिलता जुलता है और अभी तक MERS के जितने केसेस सामने आए हैं ना, यानी मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम के जितने केसेस अभी तक सामने आए हैं, उसमें से 35% पेशेंट्स की मौत हो चुकी है, यानी तीन में से एक मरीज की मौत हो चुकी है। तो इसीलिए वुहान के वैज्ञानिक ये कह रहे हैं कि अगर इसमें जरा सा भी म्यूटेशन हो जाता है तो ये काफी खतरनाक साबित हो गया हो जाएगा, क्योंकि ये MERS की तरह इन्फेक्शन कॉज करेगा, क्योंकि MERS से काफी ज्यादा मिलता जुलता है। और अगर MERS की तरह इन्फेक्शन कॉज करेगा तो तीन में से एक व्यक्ति के मरने की आशंका है इससे। दूसरी बात है कि इससे किसी भी तरह की प्रोटेक्शन नहीं मिलने वाली है जिनको पहले से कोरोना हो चुका है या जिनको कोरोना की वैक्सीन लग चुकी है। लेकिन एक बात ध्यान में रखने वाली है कि अभी इसमें इस तरह का कोई भी ऐसा म्यूटेशन नहीं पाया गया है जो मनुष्यों को इन्फेक्ट करे और न ही मनुष्य में NeoCov के इन्फेक्शन का कोई भी केस सामने आया है। तो वैज्ञानिकों ने ये कहा है कि यह फर्दर स्टडी का विषय है कि इसमें ऐसा कोई इन्फेक्शन म्यूटेशन अभी तक हुआ है कि नहीं, और इसमें अभी मनुष्य को इन्फेक्ट करने की क्षमता कब डेवलप होगी, कब नहीं होगी, ऐसा कब हो सकता है और उससे कितना खतरा हम लोग अनुमानित कर सकते हैं, कब उसका खतरा हम अनुमानित कर सकते हैं, ऐसा भी कुछ भी कहना पॉसिबल नहीं है। ये फर्दर स्टडी का विषय है। तो आप लोग बिल्कुल भी घबराइए मत, बिल्कुल भी चिंता का विषय अभी नहीं है। इसके बारे में बस पूरी जानकारी रखिए। और इस तरह की जो फालतू न्यूज आ रही है कि NeoCov के इन्फेक्शन से तीन में से एक लोग मर जाएंगे और इससे बहुत खतरा होने वाला है, कुछ लोग तो ये भी लिख रहे हैं कि कोरोना का नया वेरिएंट है, इस तरह के चक्कर में मत पड़िए, इस तरह की फालतू न्यूज वेबसाइट के चक्कर में मत पड़िए। अपना जीवन जिए, पूरा प्रोटेक्शन लें, कोरोना से बचे रहे और सच जानिए, सच्ची जानकारी रखिए। ऐसी अच्छी अच्छी जानकारियों के लिए इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, जुड़े रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।